मेरे प्यारे दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत केस में क्या कुछ बड़ा होने वाला है? क्या NCB की तरफ से कोई बड़ा एक्शन लिया जाने वाला है? इसी को लेकर मैं इस वीडियो में आपके सामने कुछ ज़रूरी बातें रखूंगा। दरअसल सुशांत सिंह राजपूत के पूरे मामले में एक बहुत बड़ा खुलासा हो सकता है NCB चीफ समीर वानखेड़े जी की तरफ से, और उनका ये कहना है कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो 15 दिनों के अंदर सुशांत सिंह राजपूत केस में हो सकता है कि एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ जाए। और इसी पर सोर्सेज से पता चला है कि Arnab Goswami ने भी अपनी राय दी है, अपने विचार व्यक्त, व्यक्त किए हैं और कहा है कि अब जाकर जिस तरह से NCB का काम चल रहा है, हर दिन नए अरेस्ट हो रहे हैं, बहुत कुछ निकलकर सामने आ रहा है, तो हो सकता है कि 15 से 20 दिनों के अंदर ही कुछ बहुत बड़ी खबर निकलकर सबके सामने आ जाएगी, जिससे कि सारे एसएसआरियंस को एक बार फिर से इस केस में नई उम्मीद की किरण दिखनी शुरू हो जाएगी। मैं बता दूं कि जिस तरह से नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी NCB ने अपना काम इन बीते कुछ महीनों में किया है, जिस तरह से ढेरों पैडलर समेत बड़े-बड़े सेलेब्स की भी परेड करवाई है, ऐसा होना मुमकिन है कि 15-20 दिनों में कुछ बहुत बड़ा होगा। हम तो आशा ही करेंगे कि जल्दी से जल्दी वो दिन आए जब सुशांत सिंह राजपूत का पूरा केस सबके सामने ओपन हो और उसमें कुछ भी हिडन ना बचे, और इस केस में जितने भी अपराधी हैं उन सबको धारा 302 लगाकर लटका दिया जाए। तो ये थी अपडेट जो मैंने आप सबको बताई। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे Like करें, और अगर आप अभी तक हमारे Channel से नहीं जुड़े हैं तो जुड़कर हमारी आवाज़ें और बुलंद करें। मैं मिलूंगा आप सबसे बहुत जल्द अगली वीडियो में और एक नए अपडेट के साथ।